मेरो आत्मी एता आजो गर्षन शार गटना करम को बारों चर्चा माछं आजो मानभ कर्म अब हमिले आपनो कर्म लाई देखने छों आजो तक कर्म की हो आजो को सभ्वेता को आखा मां हमिले जलाई कर्म भन्छं र जिबन गुजरा को लागी जिबन भर लागी पर्षं तो यो कर्म हो यो एतिके मां कर्म होई ना इसमां हमें कारे गर्ष हों इसमां हमें सारीरिक रुपको फुलो संगर्ष गर्ष हों जिबन को सारा उर्जा यही सारीरिक कारे मांने हमें समांत गर्ष हों तो येस आधार्मा यो कर्म होई ना कर्म बन्न को लागी मानव छेमताको चेतन उचाई इस पस्तर पूण रुपले रहनो पर्ष रमात्र कर्म बन्न अमेले मानव छेमताको चेतन उचाई जो हो जसला है मेले आजबन चितकार गर्ष हों तो इस सुरिय इस्थिति न भय सम्म न बने सम्म यो बिना को हमेले सरीरिक पांचुन संघर्ष गर्ष हों जिवन्यापन गास बास्र कपास को लागी इस लाइक कर्म भनी दाईन हो तो फेरी मानिश तेस उचाई सम्म मानव देखी सुर्ष सम्म को उचाई सम्म जिवन्य विकास मा जिगर्ष हों एस लाइपनी हामे कर्म भन्छाँ फेरी पनी यो कर्म होई ना कर्म कोई स्पस्टता तब आउंच जब हामे शुर्य इस्तिती बनाउंच मानव छेम ताको परिपून भोग गनशक ने चेतन इस्तिती मा रहन छों तब एस भाट हामे जे गर्षों तियो नाई मानिश को कर्म हो तो यहां समद जानको लागी हैमी जन्मको कारण छो इस जन्मको कारण लाई खोजने छों राफ नू चेतन इस्तर छो इस चेतन इस्तर लाई जानने छों फिर यहां आपनो पन, प्रकिति, परविर्थी, आपनो सुभाव युग्णोर धर्म यो सबैले पहिचान गरने छों यो सबैले पहिचान भैशा के पच्चि मात्रा आपनो कर्म देखने छों आपनों सही कर्म देखने चाऊं यहां गर्ने होई न एक के ही गर्नु नहीं चाई न बस कर्ममा हुनू आप जो हो त्यों हुनू तो त्यों सोता कर्मरत चा त्यों कर्मवान चा यहां गर्ने होई न गर्म गर्ने होई न यो सम्तने गलत चा कर्म गर्नु तो यहीं हमीं जब कर्म गर्नु बन्चों फेर इसमें हमीं विक्रीद बन्चों तो हमी किहीं गर्न लागछों, उन्हें चेश्टा मा लागछों त्यों सारीरिक भोग को चेश्टा होई यह गासबास को लागी चेश्टा होई यह यहां यंत्रिक बन्चों सब्वेता आज इस्थाप पिछ यह कर्मन होई ना तो त्यों स्थितील आए हमेले ठीक संगत जाननों पालेंच हमी सोथ हा सभाविक नहीं कर्म रद्ध चाउं यहां कर्नु चाहीं ने कहीं जस्तों बगवान इसमेरिकिष्ण भन्नोंच आफनों कर्म को बारे मां उनके ही सब्द मां नमलाई कर्म गरेर तो कोहीं लाब छो न कर्म न गरेर फेरी हानी चाउं इसलाई ठीक संगत जानूं यह इस्थितीलाई जानूं यह कस्तों इस्थिती हो फेरी पनी मानिस कर्म रद्ध चाउं फेरी पनी उनी कर्म रद्ध नहीं चानूं यह कर्म बाट बिमोग इस्थिती होईनूं इयो मानिसले आज़जन कर्म लाई लाब रहानी कुरूप मा कर्म गर्णूं मा होमियेको छो इयो दुरघटना भायेको हो यहां बाट मानिस मानव बाट जुक्नो परेको छो यहां मानव चाईन यहां मानिस होईन यहां जनवार पनी होईन यो एंत्रप पसुफ मानव जो विक्रित अवस्था मां आज़े चाओ जुन कर्म उसले गरी रहेको छा यहां वो विच्छिप्त छा यहां वो दास छा यहां वो एंत्र छा यहां वो तर्पी तर्पी गरी रहेको छा नाकि कर्म आनन्द शुरूप छा कर्म आनन्द शुरूप छा फिर हमें लियो कर्मा लाई की जेली रहे का छो कुण दुखा जेली रहे का छो कर्मा मा हैमी की गरी रहे का छो कि हमरे कर्मा आनंद शुरूप छो न कर्मा गरे रहकोने लाव न कर्मा नगरे रहकोने हाने यो भन्य खोजी गो कर्मा मा लाव्र हाने ने हो दैना यो ब्याख्याने गलत्चा कर्मा भाटः जसले लाव रहानी को ब्याख्या गर छो तियो ब्याख्याने गलर छो तो बिक्रीत अभस्था को इस्थिति हो या तो उलाब मा इच्छा मा आसा मा दोडी रहे को छो या फेर वो आनीमा हीन तामा नीच तामा यो सफलता रो असफलता को जुना मिले परिभासा बनायका छो लाब रहाने लाइले रहे संग मानव कर्मको कुनेही सम्मंद छाइड ताव एसला ही जानना को लागी उसलिए आफुला ही जानना पार्नेच आफनु कर्मरत इस्थितिला ही जानना पार्नेच जस्तो यहां जो तीस सास्त्र, योग, आयरुवेड आधी सास्त्र मां एसको रूपरेखा धेरे राम्रसंग दीएको छो एसला ही देखता पने हामी बुझन सक्छों यो बाहरी रूपमा तेस सास्त्र लाई माने रा मात्र तो बुझन सक्दाई नौँ एस द्वारा एदे हामीले अनुभव गरें उपने थोरे बुझाईमा आउँछ जस्तो बाणा ब्रामाण छेत्री बाईश्वाम और सुद्र यो बाणा को हिसाब ले या फिर गुण कोई हिसाब ले नहीं हेरा अज बाईजा नेक रूपमाटा नहीं हेरा इलेक्टोन पोर्टोन फिर आज निउट्रोन में जाओ इद्वी गुण इलेक्टोन रपोर्टोन इद्वी गुण लाई देखा फिर आज अरको गुण इस फित्र जसले दुईलाई संचालन गर्दच या फिर इसलाई तीन गुण माना जाना गुण को आधार्मा इसलाई सथ रजु और पमोगां रहता बात पित्त रहा कफ इस्थित्य के शरे अरू इसलाई है आपनों गुण को आपको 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 आपकों आधार्मा फेरिबण को आधार्मा यहां फेर आज़ा पांस तत्त को आधार्मा सब्द इसपर्श रुप्रश गन्द इसको आधार्मा यो जेशुकेको आधार्मा है मिलेट देखूं पहिला आफनो पहिचान गरूं आफनो पहिचान गर नमर लागूं एस्त्री पुरुश फेरि एसमा जन विबेग छ इस्वरत्त छ योईस्तिती ये मानव सरीर हो जन एस्त्री गोण माच फेरि अरको पुरुश गोण माच एस द्वारा जान ये जुन्सुके रूबबाटर जानाउं फेरि शास्त्रमा अलजेर होई ना शास्त्रको मत्र मान्नेतामा उल्जन यो बिल्कुल है सही ये छाई ना यो अनुभव मा यो आपनो पहिचान को लागी मात्र अपनाउं जब आपनो शुरूप पहिचान हुन्छा तब यहां आपनो कर्म जस्तो आज हामिले शास्त्रिय रूपमा ब्रमार छेत्रिये वाईश्म रसुद्र कुरुपमा होज या आज हामिले बेवस्था को एस संभेता को दासत्तो मा आपनो कर्म छेत्र लाई रोच्छाउं छान्छाउं त्यों जिवन गुजराको लागी नहीं होज एस माथी पनी आपनो पहिचान सहीत जाओ इसला ठीक संग देखाओ फिर एस बाट ते देखेरे किबल मान्नेताको आधार में कारे अपनावने होई जबसम मा आफनो पहिचान भाएको छाई ना जबसम मा आफनो चेतन इस्तर उचाहिशं मा गवएको छाई ना तबसम मा हम्दे ठीक संग त्यों कर्म लाई देखनों सकने तछाईनों बढ़न सकने छाईनों त्यों कर्म रत इस्तति मा रहना सकने छाईनों ताई पनि यो कोशिश जारी रहोश हामो कर्मे विशैमा होस– जुन हामुर इच्छ्यामा आउठ सो इच्छ्यामा आउठ आपनो पन माउठ ॥ logr i673 Chest माउठ , आपनो प्रकिटीर पर विर्दी माउठ आपनो सभाव माउठ आपनो गोंड एवड़ा छ symbi अलगे जो छो इस इसमा मौत शक्तिएर यह कुछ इसमा समक्ति इर गर जहीं गर्थो तब तुन हाई ति शहिछी ुठ जा यही शुछीटि घाटाँ defense कर्म को आनंद शरूब कर्मरत इस्थिति मा पुग्ने सक्षों जहां स्री श्रोभ और भंचन इस हाम्रोड व्याख्यालाई कर्मको लाब रहानी को व्याख्यालाई बन्धन न कर्म गरेर कुने लाब छा न कर्म न गरेर कुने हानी छ यहां लाब रहानी भंद बाहिर आओ जसलाई मानब्विय कर्म कि यह स़ना जगत कर्म रध च यह इसरे नहीं मानव चपने उचाय को कर्म मानव को कर्म उसको चितन उचाय स्मव मन्दिश च पर तेस चेतन उजाई मा गयर नहीं अफनु कर्म को पोणता हुन्ज। अफनु कर्म भोग हुन्ज। कर्मलाई भोगने हो। कारे रत रहेर भोगने हो। यहान लाव हानी को कुने ही सवाल नहीं बन देने हो। अतहा आज हानी जुन फलीच्छामा विक्रीद भय का छूं। एस फलीच्छामा विक्रीद भय को मानव लाई नहीं। उस्रीकिष्णको यह जवाब हो। इसलाइटक संगत जान Lessasi कर्मरत रहूं। शुन कर्म सहित कर्मरत इस्तिती मा वू अनन्द शरूप छा। वू गतिवान छा। वू शान्द शरूपमा गतिवान छा। आनन्द शरूपमा कर्मरत छा। जस्मा फाल लागी रहन्छ फूल लागी रहन्छ एस फाल रफूल लागी रहने करमरत इस्तितिमा आउनको लागी जुन मानव जन्मको कारण सहित को अयोग्यता छा एस अयोग्यता मा हैंगे जे गर्थ हों त्यो साधना हो त्यो साधना मा संलंग्न हों रा त्यो साधना पने जिबन को पहिचान गर्ण माने उन्मक्षोस अपनो सुरूप को पहिचान गर्ण माने उन्मक्षोस रही यही अनुसार हमिले बाहिर रभित्र चेतन रभेभारिक दुबै रुपमा अनन्द सुरूप रुपले सुइच्छेक रुपले अपनो इच्छा को रुपले कारे गरों अपनो इच्छा सहीद कारे गरों जहां उसको सिर्जन सेलता बंच इस सिर्जन सेलता अफनो पन परकिती परविट्टी को आधार को सिर्जन सेलता इस सुरूप को सिर्जन सेलता भए न भने जस्तो आज हामेली एस सभ्वेतामा बाध्यात मख कारे गर्छां तियो मानिसको लागी होई ना ति मानिसको लागी हाने कारग छा तिसली मानिसको बेगती तो नस्ट गर्छा अतहो कर्म लाई ठीक संगा जानाओ भले ज्जाग को लाभ हानी माजन आज हामें विक्रीत भायका चांँ आज हामरो कर्म विक्रीत भायको चांँ एस बाट बाहिर आउना को लागी आपन शुरूप सहितको आपन बेटित्तो सहितको तेस कारे रत अबस्तालाइद देखां जस्ट बोट फली रहांच फुली रहांच दी रहांच तो उसले फेरी तो फल फुलाई भोग ने आयाम चाहिन उसको दीने आयाम मात्रे बन्च तो दीदा खेरीको आनंद शुटेच तेमें थोरे अनभपने गर्ना सक्छो थोरे दान दिये रहेरा तेहां बेकले आनंद अच दीनुको आनंद बेकलेच एच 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 एने कर्म आनंद शुरूप्च कर्म दीन को लागी देर अपले भोगिन्च तेस बाड़ देन्च एच इस इस्तितिमा बोट को बीज बाट फल नलाग्द सम्म को अब धिलाई कर्म भनिदेन जब वो फल लाग्च फल लाग्न थाल्च अब एच पछी उसको उसको आनंद शुरूप् जुन भोगाई च यही नहीं कर्म रत्थ भोगाई हो यहां फल इच्छा रहां देना यहां अफुमा फल को फल उसे लिए भोगने आयाम सई एस भन्द अगी जो बीज बाट फल दिना को लागी योग्ये नबंद सम्म को बोट को जुन समाई अब धिच ते मानिस को लागी साधनकाल हो ते जन्मको कारण हो ते चेतना को इस्तिती हो ते अज्ञानता हो ते बाल निर्भरता को इस्तिती हो ते श निर्भरतालाई पने शोईच्छीक बनाऊ येसम अनुकुलता देऊ, बाताब्रण देऊ, मल जर्ल देऊ योपनी मानिसको हाथ माच उसको मेर 12 चब्द बरस्त माने बुद्धी हाथ माँच तब उसले यहां बाटने स्वेचीक कारे गर्ना सक्थ स्वेचीक साधना गर्ना सक्थ चो शईचेक्ता को अपना उनसाथ यह वही स्भेचीक आपना हैर जब हामीनि आपना बेक्तित्य युटब भाल दिनकुलागी बौर्ट दायर गर्छı जब हामीली बेक्ति भाट है mद बेक्तित्य निर्माः गर्छ योग्य बोट बाट तेस बेटिधत बाट जी कर्म हुम्छ एसे लाइने कर्म हनें जा यो कर्म रत्य इस्थिति हो यहन लाब भानी इसे लाइक नाईगे कर्म मा नगरेर हानी मा पोक्ष। तिम्रोग कर्म को परिभाशा नहीं गलत चा। तियो कर्म होई मा कर्मरत् चुप। यान लाव हानी को पुने संबंध चाहिए। तो जीबन कर्मरत् चा। कर्मरत् रहेर भोगने हो। बस अजो को लागी यह दिन है